आज हम बात कर रहे हैं पांच ऐसे फलों के बारे में जिनको आप घर पर आसानी से उगा सकते हैं बिना ज़्यादा मेहनत किए, बहुत ज़्यादा खर्च की इसमें आवश्यकता भी नहीं है और काफ़ी सालों तक ये आपको फल दे सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले पहले फल के साथ, जो कि है तरबूज। तरबूज कम समय में, कम खाद, कम पानी में आसानी से हो जाते हैं। इनके बीज को आप घर के गार्डन या गमले में लगाकर जल्दी और आसानी से तरबूज का फल ले सकते हैं। बीज को लगाने से पहले 24 से 36 घंटे तक पानी में भिगो कर रखें और जो वैरायटीज़ आप ले सकते हैं उनमें बेबी शुगर, दुर्गापुर मीठा, अर्का ज्योति, तो इन किस्मों के बीज काफ़ी अच्छे हैं, ये आप बाज़ार से ले सकते हैं। तरबूज को दिसंबर से मार्च में बोया जाता है, लेकिन मिड फरवरी में लगाना इसको बेस्ट होता है। दो से चार पत्तों का जब पौधा हो जाए तो उस पर 250 ppm ईथरल का अगर छिड़काव करते हैं तो उससे पैदावार और भी ज़्यादा हमें मिल सकती है। स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी को आप घर में गमलों में आसानी से लगा सकते हैं। एक पौधे से आप 200 से 500 ग्राम तक स्ट्रॉबेरी फल ले सकते हैं। इसका पौधा कुछ ही महीनों में फल देना शुरू कर देता है। पौधा लगाने से पहले पुराने जो पत्ते हैं उनको निकाल देना चाहिए और केवल एक या दो नया पत्ता है उसको ही रखें। स्ट्रॉबेरी को 10 सितंबर से 10 अक्टूबर तक लगाया जा सकता है और जो मैदानी इलाके हैं वहाँ पर नवंबर तक इसको लगाया जा सकता है। फरवरी के आखिरी सप्ताह से मार्च में फल पकने शुरू हो जाते हैं, तो स्ट्रॉबेरी का आनंद आप घर पर लगाकर ही उठा सकते हैं। बहुत ही आसानी से हो जाती है और घर की शोभा भी बढ़ाती है। हमारी अगली फसल है ड्रैगन फ्रूट। इसको पिताया भी कहा जाता है। ये किसी भी प्रकार की मिट्टी में हो जाता है। ड्रैगन फ्रूट एक प्रकार की बढ़ने वाली बेल होती है। इसको कम मेहनत और बिल्कुल कम पानी की आवश्यकता होती है। ड्रैगन फ्रूट की बेल लगाने के दो से तीन साल बाद ही फल देना शुरू करती है और लगातार पंद्रह साल तक बिना किसी खास खर्च के फल देती रहती है। कंक्रीट का पोल बनाकर उसके ऊपर गोल पहिया बनाया जाता है ताकि जो ड्रैगन फ्रूट का पौधा है उसको सहारा मिल सके। ड्रैगन फ्रूट के पौधे जून, जुलाई या फरवरी, मार्च में लगाए जाते हैं। ज़्यादा बारिश व सर्दी वाले इलाकों में सितंबर व फरवरी, मार्च में लगाने चाहिए। मई, जून में फल लगते हैं और फूल आने के एक महीने बाद फल लग जाते हैं।
पपीता, पपीता की घर के गार्डन में लगाइए और इसकी जो किस्म है वो आप लगाइए रेड लेडी 786 किस्म, क्योंकि इस किस्म के पौधे पर नर और मादा दोनों तरह के फूल आते हैं और फल लगने की यानी कि गारंटी हो गई। ये किस्म 9 महीने में फल देने के लिए तैयार हो जाती है। पपीते के बीज बोने का जो समय है वो है जुलाई से सितंबर और फरवरी से मार्च। हमारा अगला फल है नींबू। एक बार लगाइए और 25 से 30 साल तक ये आपको फल देता रहता है। घर पर आसानी से लगाया जा सकता है। नींबू का पौधा नवंबर से जनवरी के बीच बहुत अधिक और अच्छे फल देता है। इसको गमलों या गार्डन में लगाने के लिए कम से कम एक साल का कम से कम एक साल का तो ज़रूर नर्सरी से पौधा लेकर आएँ और बसंत मौसम में अगर इसको आप लगाते हैं तो सर्दी आने से पहले ही बड़ा हो जाता है। नींबू के पौधे को जुलाई से अगस्त महीने में लगाया जा सकता है।
Thanks for watching.